नमस्का फास मनी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ संदीब ग्रोवर मेरे सेयोगी कुशल मेरे साथ माजूद हैं कुशल गुड मॉनिंगा अलाकि आज जा मॉनिंग गुड लगनी रही है जाता ग्लोबल संकीतों की बाते क्योंकि जादा स्क्रीन साथ देखें ला गोता निफ्टी बैंक लगा के बंद हुआ था और आज एक निफ्टी फिर से करीब साथ हंको के आसपास से गिरा सुपचास के आसपास कुझे लेवल सम्वो दिखने खूल रहे हैं और यह दर असल इसले को कि कल यूज के मार्केट्स आप देखिए उपरी सरों से फिसल के बंद होते हुए दिखें डाउ जोंस एक सौंकों से जादा गिर के बंद होता हुआ दिखा नैस्डेक जरूर हर इंशान में बंद होता हुआ दिखा लेकिन ओवराल देखा जाए जो मूड महौल था क्योंकि आखरी घंटे में यूज के मार्केट्स में ट्रेशर बंता हु दिखा रहा है तो जो एकॉनमी खुल रही है जिससे डवलो एचो लगाता वानिंग दे रहा है कि जहां जहां लॉक्डाउन खोला गया है वहाँ पे जो नहीं केसिस आने की रफ्तार उसमें तेज बड़ाउतरी होती हुए तो वो एक चिंता है जो कि कल यूज के मार्केट जो रुजाना आते हैं वही जो लेवल है कहीं मेंटेन होते हुए दिखें और 72,000 के पार भारत में जो मामले है वो कहीं पहुंचते हुए दिखें तो आज के लिए मूड माहल तो बैतर नहीं है कुछल आप कैसे रीड कर रहे हैं और कितने बाइस हैल है और आपके परफॉ करता है कि ट्रेड करें हाला कि एकनॉमिस जो है काफी जगाओं पर खुलती वी नजर आ रही है तो वह एक ट्रेड ओफ होगा पर अभी जो सिन्यारियों बनावाय है चाइना में जो सेकंड वेव ओफ कोरोना वाइरस है वो कहीं ना कहीं फिर से एक राइस होती में नजर आ अभी पर यह देखना काफी इंपॉर्टेंट होगा कि भार की मार्केट जो है इस माहूल में कैसे प्लाइओ करते हैं कल पीम मोधी की सीट के साथ जो है बैटा कोई पर अगर आप पर्फॉर्मर्स को देखें सर्दीप कल के सत्रह में जो मेरे पर्फॉर्मर्स थे तो वहां अगर अगर आप देखें पर्टिकुलर्णी तो काफी सारे स्टॉक्स ऐसे थे जहां पर ऑटो स्पेसिफिक अलेगर देखें तो हीरो मोटो कॉप अपोलो टायर यह अपने लक्ष्य जो है हासिल करते हुए नज़र आया इंफाक हीरो मोटो कॉप में 6-7% की तेज़ी हमें हमें देखने को मिली साथ ही वेदानता हिंडाल को मेटल स्पेस में अच्छी दौर लगाते वे नज़र आये 4-4% का इंट्राडे मूव जो है इन सब स्टॉक्स में भी हमें देखने को मिला पर सेल साइड में एशन पेंट्स था यहां पर जो है लगतार शुरुआती सत्र स से ही गिराविट हमें देखने को मिली और दिनके लुएस पॉइंट पर यह पंद होता हुआ नजर आया साथ ही अगर आप देखेंगे तो लूपिन और कडिला हेल्थ कर यहां इन दोनों स्टॉक्स में खरीदा गिराए थी तो यहां पर देखने को मिल भी रहा था लेकिन ह चे स्टॉक ऐसे हैं जिनमें टागेट या तो हेट हुए या तो फिर अपने टागेट के बहुत करीब जाके ही हमने देखा कि हाइस बनाते हो दिखेंगे इंडसिंट बैंक पहला स्टॉक है इसने टागेट हिट किया 458 का ही था मैंने 455 के टागेट दिये थे बंदन बैंक करने कि रहाई थी 250 रुपे 60 पैसे का आई था मैंने 200 रुपे का टागेट दिये था अग्रैसिव टागेट यह तब भी अचीव होते हो देखेंगे और डॉक्टर एडिस के फूचर में बिक्वाली करने कि रहाई थी कल आप स्टॉक देखें खुलाई प्रेशर के साथ और चे स्टॉक्स ऐसे हैं जिन में जिस डिरेक्शन में आपको बताये थे वैसा है रुजान आपको देखने पूला या तो फिर टागेट से होते हो दिखें अब आज के स्टॉक्स की बात करें तो कुशल मैं आपको पांच बाए पांच साल बताऊंगा डिवाइडेड है पू करोड़ से बढ़कर और मार्जिन देखें साड़े पांच परसंट से कम थे पौने आठ परसंट के आजपास के माजिन उने डिलेवर की हैं तो जबर्दस परफॉर्मेंस से जाता है कर नंबस की बात है पैट में जिनूर थोड़ा सा अजस्मेंट है इस वज़े से आपको करता हूँ दिखेगा तो दोनों कारणों की वज़े से 410 का अग्रेसिव टागेट 301 कानिमिक आप स्टॉप पर सकते जिए दूसरा नाम है एडिये फूर्स का यहां तो नम और भी आपको दमदार नजर आएगी साड़े चार पसंट के माजिन कुशल आप देखिए साड़ यह तो एडिया फूर्स दमदार परफॉर्मेंस आज देखने को मिल सकता है अच्छे नंबर्स के दमपे 206 का टागेट जो कि इसका पांच परसेंट का उपरी सरकेट है एक सो चुरानी रुपे का आप स्टॉप लगा लीजिए बिल्कुल संदीप तो चलिए मुझे आज जो मार्केट का महुन लग रहा है उसे साब से इनफेक्ट पर्टिकुलर ली अगर आप देखे तो कल पीरामल एंटरपैसिस की नतीजे आए थे और नतीजे जो है बेहत खराब हमें देखने को मिले इनफेक्ट इनका जो मुनाफ की थी जिस मुझे से ऐसा इंपाक्ट हमें देखने को मिला इनके नतीजों में तो उसलिहाद से पिरामल एंटरपैसिस यहां पर आपको इसके फ्यूचर्स में बिक्वाली करने की राया है 880 रुपए के लक्ष के लिए आपर बिक्वाली कीजिए और 950 रुपए का हायर सा है यहां पर इसको कर चलें साथ ही अगर आप देखें तो एलेंटी फिनान्स होल्डिंग्स तो सेंटिमेंटल इंपाक्ट बाकी एंडिविस पर भी पढ़ता हुआ नजर आ सकता है और यहां पर इसके नंबर भी आते विए नजर आएंगे तो उसलिहाद से मुझे लग रह है कि टार्गेट रिखें और फिफ्टी एट आपको स्टॉपलोस लगाना हुआ है ठीक है अगला नाम जो मेरी लिस्ट में वह सी में कर जिसे आप सी मरीम के नाम से भी जानते हैं पांच पर से उपर कर टार्गेट दिया गया है तीन सो नौ रूपे पिशत्तर पैसे का और इसलिए से करदारी के लिस्ट में आज शामिल किया गया है इंडिगो कल भी स्टार परफॉर्मर था और आज भी कहीं ना कहीं एक्षन भरपूर देखने को मिल सकता है और यह दरसल इसलिए क्योंकि एक दो बहुत फेटा हुआ है और दूसरी बात जैसे कुशल आप लगात है कुछ ऐसे स्टॉक्स या ऐसी कंपनिया जो ऐसे सेक्टर्स जो की बहुत ज्यादा प्रभावित हुए है वहां पर आप देखिए एक शाप रिबाउंड या तो फिर एक जो रहत था एक रिलीफ रेली जो है वह कहीं ना कहीं साफ़तार पर देखने को मिलेगी इसलिए इ अगला स्टॉक है मेरी सुची में मानाव फिनांस का यहां पर एक सो तेईस रुपए का स्टॉक्स लगाना हुगा साथी अगला जो नाम है इसके फ्यूचिस बिस्टी की विर्याय है क्योंकि आज जो है MSCI में जो बदलाव होने वाले हैं उसकी बुछना वाली है तो यहां पर निकलने के में से वह पार तरीप डीड़ सो करोर रुपए जो है टाटा पावर के स्टॉक से निकलते भी नजर ठीक है पांचवर स्टॉक जो में लिस्ट में कुशल वो दरसल आपसे ही प्रबावित है कल आपने काफी सारे आटो स्टॉक बताये दमदार एक्शन वहां देखने को मिल रहा था टॉप गेर में थे आटो स्टॉक की जान तक बात है मुझे लगता है कि आज कुछ ऐसे करना क्या है कि आपको अपना स्टॉक लस्टे करते हूं जाना और अपना जो मुझे चलना है ताकि जब यगर इस राक ऊपर से करेक्ट होता भी मार्केट के मूट बाहल के साथ तो आपको मुनाफ़ा कही ना कर सुनिस्तित होता हो दिखे कल की क्लोजिंग के हिसाब से आप कुछ 26 रुपए 70 पैसे का स्टाप्लोस मेंटेन करने है तो अगर होता है तो टॉरेंट फार्मा में करीब तो भी सो पीस रुपे का बराकर चलना है तो पांच-पांच स्टाप्स हमने आपको बता दी मैंने आपको सभी स्टाप्स ख़जारी के बता हैं गोद्र जैग्रवेट के साथ मैंने शुरुबात करी कल जहां नंबर साये ऑपरेटिंग परफॉमेंस बहुत स्ट्रॉंग है औ मैं को एक बड़ा ओडर हाथ लगा है एक प्रेस्टीजिस ओडर है तो आज हो सकता है पांच-परसेंट की उपर सरकीट तक पहुंच जाए इंडिको कल भी काफी एच्छा चला था आज भी हो सकता है जिससार से अब फ्लाइट्स दुबारा शुरू होने को उपर विचार क इसका फायदा आया तो 990 तक के टागेट आजाएंगे और कल के आटो स्टॉक्स के दमदार प्रफॉर्मेंस के बाद कुछ आटो एंसलरी स्टॉक्स जो कि अंडर वैल्यूट है लिको आटो जैसे स्टॉक्स उनमें आज हो सकता है 28 पर तक के टागेट आजे 26 का आपको इसके अलावा मननवपुरम फंटर है जो आज कमजोरी का रुजहान दिखा सकता है साथी MSCI इंडेक्स रिव्यू जो है उसकी गोष्णा आज होने वाली है जिसकी वजह से टाटा पावर हो सकता है उससे बाहर निकलता वानजर है इसलिए इसमें बिक्वाली कीजिए और ट पाकी बचे सॉक्स हैं उसके उपर फोकस करते हो मेरे लिस्पे जो अगले नाम है उससारे ही विक्वाली के ट्रेट से पहला नाम अग्ले जो दो नाम है वो माइक्वशन इसमें आप एक्विटास और साथ उस जीवन जैसे स्राक्स को शामिल कर सकते हैं दोनों के फूच्र अगर आप इंडिया की बात करें, तो खास और पर जो छोटे वर्करस हैं, जो खेतों में काम करते हैं, जो बाकी जो लेवर्रस हैं, जहां से इनके कारोबार का बड़ा हिस्सा आता है, वहाँ पर आप देखें, दिक्कते काफी जादा हैं, इन फैक्ट जो ऐसे लेवर क्लास क जो मांग है इन छोटे जो लोन लेने वाले लोग होते हैं उनकी और से काफी ज़्यादा देखने को मल देगे तो जो दिक्कते हैं वो शायद economy से ज़्यादा जो छोटा तपका है जो की छोटे-छोटे लोन लेते हैं लोग और borrowers होते हैं खेतों में काम करते हैं दूसरी labor के क सब्सक्राइब करते हैं उनके लिए हो सकता है काफी ज़्यादा दिक्कत बंती हो दिक इसलिए दोनों स्टॉक्स में बिक्वाली करें कल वैसे भी हर इंशान में बंद हो थे 47 का टागेट होगा एकविटास के फूचर में पुजीवन के फूचर सगर आप बेशते हैं 165 का 500 रुपए जो है आते में नजर आएंगे बायो कॉन में इसलिए खरेदारी करके चलें 302 का लक्षे बनाई ये 342 का आपको स्टॉप लोस रखना होगा साथी अगला स्टॉक आर्गेल बैंक के फ्यूचर बेशने का है यहां पर भी जो है यह बैंक कॉंस्टेंटली बिक्वाली का टागेट है और 123 का अब स्टॉप लोस बराकर चले अगले जो तीन नाम है अलाकि बिक्वाली के हैं लेकिन MSI इंडेक्स से जुड़े हुए कुछ जैसे आपने कुछ स्टॉक्स होता रहे हैं लेकिन मेरा व्यू आप से थोड़ा सा डिफरेंट है पहला नाम मेरे लिस में है आईजेल के फ्यूचर्स का आईजेल के फ्यूचर्स आपको बेच के चलने हैं जैसे आप कह रहे हैं कि कुछ स्टॉक्स ऐसे जो की इंडेक्स में शुमार होते हो दिखेंगे आज चुके MSI इंडेक्स का घोशना होनी है तो उसलिए आज से मुझे लगता ह कि ऐसे स्टॉक्स जिनकी प्रॉइबिल्टी है कि वो एंटर कर सकते हैं वहां पर बाइंग इंडेक्स आप देखने को मिल चुका है और आईजेल जैसे स्टॉक्स आप देखें कल के सेशन में आप देखें 5% से ज़्यादा की तेजी स्टॉक्स में देखने को मिली करीब 500 कि आज पास की क्लोजिंग है और मैं आप पिछले दो दिन के ही आप एक्षन देख लिए काफी स्टॉंग देखने कुमला है और पिछले एक महिने में तो अगर आप देखें तो लो लेवल से बहुत अच्छी रिकवरी कि इन फैक्ट 440 के नीचे से चलना शुरू हुआ थ चुका है जबकि हम इतने चैलेंजिंग टाइमस में बैठें हुए है और इनकी जो डिमांड है कब रिवाइब होगी उसको लेकि कोई भी अभी अंदाजा लगाना काफी मुश्किल है तो उस लिहाज से मुझे लगता है कि यह बाइन रूमर सेलों नीउस वाला केस कहीं आ अगर आप उपर में शॉट करें तो अपना स्टॉप लाशे अगरा जो नाम है वो है टाटा कंजूमर का सिमले स्टोरी है आप जिस तरह से आईजेल की बात करें वैसा ही कुछ-कुछ रुजहान आप देखें टाटा कंजूमर के केस में भी देखने कुमला है वैसे भी अगर आप इसका भी एक मेने का चार्ट देख लें तो करीब 300 रुपे के आसपास से चलना शुरू हुआ था और आप देखिए 360 रुपे के आसपास से अवेलेबल है तो उसलिहां से मुझे लगता है कि आज एक प्रॉफिट बुकिंग जरूर देखने को मिल सकती है कि जब अब जैसे ये न्यूस कंफर्म होती हुँ देखेगी तो टाटा कंजूमर के फ्यूचर में विभवाली करें तो 344-340 सके लेबल साजेंगे 369 रुपे के आसपास का स्टाप बस करा दीजिए बिल्कुल संदीप तो चलिए अब अगला जो स्टॉक है मेरी सूची में वो चोला मंडलम फिनांस के फ्यूचर बेचने की रहा है है इन फैक कल के सत्र बेगर आप देखेंगे तो 6.5% की यहां पर होती ही निजर आई थी अभी जो पिराबल के नंबर जाया है उसके आपको चोला मंडलम में आज देखने को मिल सकता है तो यहां पर 148 के लक्ष लिए आप दिख्वाली करकर चले और 159 का आपको stop loss लगान कहीं जितने भी बैंक्स हैं वो कोविट प्रोविजनिंग जो है वो कंपरिटिवली जादा कर रहे हैं जो एनलिस्ट इक्सपेक्ट करके चल रहे हैं तो उसके हाथ से एक्सेस बैंक में बिक्वाली करने की रहा है 370 के लक्ष के लिए यहां पर बिक्वाली कीजिए और 395 अगला नाम जो मेरी लिस्ट में जो आक्री स्टॉक है वो है एस्टेफ सी लाइफ का इसके फ्यूचर्स में आपको करने हैं अबिक्वाली कल 1% के आसपास की मद्बूती थी आप देखिए कल इसने हाई बनाया था 549 के आसपास का और कल की क्लोजिंग आप देखिए 526 की ह और मैं इसका एक मेने का चार्ट देख रहा था कुछल साड़े 400 रुपे से लेके 540 तक का आल्मोस्ट वन वे मूव स्टॉक ने दिखाया है इसी एंटिसिपेशन में कि इसका भी वेटेज बढ़ता हो दिखे का MSCI इंडेक्स में इसी एंटिसिपेशन में जो खरदारी हु मिल जाए उपर मिल जाए तो आपको शॉट करने का बहतरी मौका है मुनाफ़ अवसूली हावी होती हो दिखेगी मेरा जो टागेट है आज के लिए वो 510 रुपे के आस पास का है 531 कल की क्लोजिंग के हिसाब से है आप जब शॉट करें तो अपने लेवल को प्ली से लिज तो कहीं ना कहीं इसका जो इंपाक्ट है वो बुराय रियाल्टी पर तो पड़ेगा ही पर डियलेफ पर भी आपको पड़ते है आज जो है इसमें देखने को मिल सकता है तो डियलेफ में विक्वाली करकर चलिए 129 का लक्ष इसमें बनाई है और 140 का आपको स्ट्रिक पर रोक लगी है वो भी फायदा करेगा स्टॉक में 410 का टागेट एडिये फूट्स अग धंदार नंबर से उसके दमपे आज हो सकता है कि 206 तक के टागेट असानी से आपते हो दिखें सीमेट को एक ओडर हाथ लगा है तो उसमेट को एक ओडर हाथ लगा है तो उसमेट को जैसे 309,75 का टागेट लेके खेदारी करें प्राइस जो है पहला स्टॉक है यहां पर आपको बिक्वाली करकर चलनी है उसका जो सेंटिमेंटल इंपक्ट है आपको एलेंटे फिनांस हुल्डिंग जिसके नंबर 15 तारिक वाने वाले हैं वहाँ पर भी आतावा दिख सकता है और साथी मनापुरम फिनांस यहां पर भी विक्वाली करने की राय है MSCI Index Review जो है वो आज उसकी गोशना होनी है तो टाटा पावर जो है इसके बाहर निकलने की संभावना है तो यहां पर विक्वाली करकर चलिए तो साथी मुझा करने की राय है तो के तो बीस टॉक्स आपके सामने है तेरा बिक्वाली के और केबल साथ स्टॉक्स आज खाज़ारी के हैं थोड़ा मूद महल माकर ग्लोबल मारकिट का खराब है इसी लिए आपको ज्याद़ बिक्वाली के टेट्स पताएगे उम्मीद करते हैं आ झाल